अरे चिंटू मिंटू, अरे कहा हो तुम सब लोग, अरे देखो, तुमान ये कुछ लेकर आया हूँ अरे इतनी सुभा सुभा क्यों चिला रही हो, और ये क्या, हाप तो खाली है, फिर क्यों चिला रही हो अरे भाई लगता है पापा सुबह सुबह किसे से चिलाने की ट्रेनिंग लेकर आये है क्या कहा तुने तेरी इतनी हिम्मद अरे तपने बाप से मूल लड़ाएगा हाँ ये ले सारा मूल खराब कर दिया गडे ने और मेरा मूल अच्छा हो गया क्या बोला तुने नालायक अरे कुछ नहीं पापा बस एक रिलका था वो भी खतम हो गया अरे मुन्नी सुनो अरे जल्दी सुनो ये गाड़ी मैं चिंटू के स्कुल जाने के लिए लेकर आया हूँ अरे वा पापा मेरे लिए बाइक अब पापा मैं सुबह क्या रात में भी इसकुल जाओंगा अरे चुपकर नालायक चुपकर एकदम चुप मैं कोई ऐसा वेसा बाप थोड़ी हूँ मैं दबंबाप हूँ दबंबाप मैं तुमारे लिए गाड़ी नहीं बाइक भी नहीं मैं तुम्हारे लिए JCP लाया हूँ JCP अब रोज JCP पर चड़ कर इसकुल जाना समझे JCP JCP हाँ हाँ JCP वाँ अरे भाई में तो चल चल इसकुल जाते है भाई JCP में तो बहुत मचा आए गा जा इसकुल जा जा अरे हम भी इसकुल आ रहे हैं आज पर और सलक पर इक हाथ आया जादी को पार भगाया और घर भी तोल दिया मैं तो सब कुछ तोल के आगया अरे चिंटू हवा में उन्ने में मज़ा तो आ रहा है ना अरे भाई चिंटू ये तो बोलने वाली JCP है अरे भाई लेकिन हवा में उन्ने में बहुत मज़ा आ रहा है अरे हाँ भाई सच मुझ बहुत मज़ा आ रहा है अरे चिंटू भाईया आग दिन बर हम हवा में ही उड़ते रहेगे आज इसकुल जाना कैंसल हाँ मिंटू आग दिन बर उड़ते ही रहेगे अरे चिंटू मिंटू लेकिन मैं ज़्यादा देर हवा में नहीं उड़ सकता तो कि मैं जल्दी ही गरम हो जाता हूँ अरे जैसीपी भाई साथ तुम गरम होने की चिंटा मत करो हमारा मिंटू सुसु करके तुमारी मोटर को थंडा कर देंगा थंडा अरे जैसीपी भाईया अभी तो हमें बहुत उड़ना है कव्य की तरह उड़ना है भाई अरे भाई बहुत मज़ा आ रहा है अरे JCB भया टेच चलाओ तेच और भाई उन्ने में तो बहुत मज़ा आ रहा है अरे क्या जमाना आ गया है बाप इस्कूल जा रहा है और बेटा हिवा में सेर कर रहा है मैं चिंटु का बाप हूँ मेरा बेटा इस्कूल में तो है न? अरे भाई साब वो क्लास में नहीं होगा तो क्या मेरे ओफिस में होगा अरे जेसी भी भाईया क्लास के ओपर जल्दी से एमर्जेंसी लाइंडिंग करो अरे चिंटू भाईया चलो चलो जल्दी से क्लास में चलते हैं अरे अब कौन सा क्लास चलना है मिंटू अरे चिंटू भया आज एक मुहावरे का अर्थ समझ में आया ना बजेगा बास ना बजेगी बासूरी तुम दोनों अरे घर में ग्लास तोड़ता है इसकुल में क्लास तोड़ता है आज मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ूगा ये ले ये ले ये ले अरे मम्मी मुझे पीज़ा खाना है अरे केसी बात कर रहे हो बेटा तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हें चुडेल के बेटे हो चुडेल के बेटे और चुडेल का बेटा इंसानों की तरह पीज़ा नहीं बल्कि इंसानों को ही खाता है अरे ममी, लेकिन इनसान कहा मिलेगे बेटा, तुम चिंता मत करो, चलो हम इनसानों की खोच में निकलते है अरे चिंतु बैया, हमारे पास इतनी महंगी वाली कार क्यों नहीं है अरे मिंटु, वो लोग बड़े आदमी हैं, बड़े आदमी इसलिए उनके पास महंगीकार है और बड़ा आदमी वही बनता है जिसको भगवान सीड़ी भेज कर उपर उठाते है अरे बिंटू देख भगवान ने कितने जल्दी मेरे लिए सीड़ी भेज दी सीड़ी वो देख अरा चिंटू भगवान ने तो मेरे लिए भी सीड़ी भेज दी इस बार तुम दोनों मुझसे नहीं बचने वाले चलो इस बार हम दोनों मा बेटे तुमारा सिकार करेगे अब मैं तुम दोनों को खाऊंगी अरे भाई मिन्टू ये दोनों तो हम दोनों को खा जाएगे जल्दी से कोई चाल चलनी पड़ेंगी भाई अरे हाँ मिन्टू भाईया आप सही कह रहे हो अरे खेलने चलोगे अरे मम्मी इनको हम बाद में खाएगे सबसे पहले हम इनके साथ खेलेगे ठीक है ठीक है बेटा मगर ध्यान रहे कि ये कही भाग ना जाए चलो अब खेलते है अरे लेकिन मुझे तो कोई खेल आता ही नहीं अरे कोई बात नहीं हम तुम्हें सिखा देगे अरे बच्चा सबसे पहले हम लुका चुपी खेलेगे सबसे पहले तुम छुप जाओ हम दोनों तुमको ढुणेगे अरे कहा गया कहा गया कहा गया अरे कहा है कही दिखाई नहीं दे रहा अरे पकर लिया पकर लिया अरे घोचु हमने तुम्हें देख लिया है अब बाहर आजाओ बाहर अरे अब हमारी बारी है एक, दो, तीन अरे मैं आ रहा हूँ अरे मिन्टू जब तक वो एक, दो, तीन कर रहा है तब तक हमें भी यहाँ से एक, दो, तीन हो जाना चाहिए अरे कहा गए, कहा गए अरे यह तो कहीं दिखाई भी नहीं दे रहा है अरे ये खेल तो मुझे जादा ही कठिन लगता है अरे मिन्टू वो चुडेल का बच्चा हमें अभी भी वही खोज रहा होंगा अरे हाँ बाई और हम तो अपने घर भी आ गए मैं पूरे एक हपते से भूकी हूँ तब भी दिल खोल कर हस रही हूँ क्योंकि मैं चुडेल हूँ चुडेल लेकिन अब मैं भूकी नहीं रहूगी मैंने एक आइडिया निकाला है अब मैं एक धोसे की दुकान खोलूँगी और वहाँ धोक कैसे बच्चों को पकड़ कर लाऊंगी अब देखती हूँ चिन्टू मिन्टू मैर से कैसे बच्च के निकलते है अरे चिन्टू भाया आँ धोसे खाने का बहुत मन कर रहा है अरे भाई फिर सोचना क्या है चलो चलते है उधर कोई धोसे की दुकान तो मिल है जाएंगी अरे मिन्टू चल वो देख वहाँ चलते है अरे आंटी हमें धोसे खाने है धोसे हाँ हाँ खाओ खाओ जम कर खाओ अरे आंटी लेकिन हमार पास कोई पेसे नहीं है अरे तुम दोनों से पेसे पांगे भी किसने हाँ ये लो खाओ मजे से खाओ ये दुकान मैंने केवल तुम दोनों के लिए खोली है समझे बेटा हम दोनों के लिए मैं चुडेल हूँ चुडेल अरे बिंटू हमारे साथ तो बहुत बड़ा धोका हुआ है ये तो चुडेल है भाई चुडेल अब तुम दोनों मेरे कबजे में हो मेरे कबजे में अब मैं तुम दोनों को कच्चा खाऊंगी अरे चुडेल आंटी आप तो वही दोसे वाली आंटी होना हाँ मिंटू तुमने सही पहचाना मैंने तुम दोनों के धोसे में नीन की तवाई मिला दी थी ये रहा तुमारा धोसा अरे मिन्टू लगता है उस धोसे में अभी भी निन का असर होगा अरे हाँ भाई लगता है असर तो जरूर होगा तुम दोनों की क्या खुसर पुसर चल रही है यहाँ तुम दोनों की कोई चाल नहीं चलने वाली अब मैं तुम दोनों को खाऊंगे, तैयार हो जाओ अरे चुड़ेल आंटी, हम दोनों को खाईए, जरूर खाईए मगर चुड़ेल आंटी, मिंटु ने दो दिन से पोटी नहीं किये है और मैं दो दिन से बिल्कुल भी नहीं नहाँ हाँ हाँ, कोई बात नहीं जाओ मिंटु, पोटी करकर आओ और तुम चिंटु, अच्छे से साबुन से रगर रगर कर नहा कर आना मैं केवल फ्रेश माल खाती हूँ तब तक मैं सोने जा रही हूँ अरे कुटा, तुम इन दोनों के साथ जाओ आ, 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 आ नहीं तो कुट्टे की नीन खुल जाएंगी भाई, जल्दी भाग अरे कुट्टे, तुने मेरे शिकार को भगा दिया, ये ले अरे चल कुट्टा, चल, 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 चल अरे इतनी सुबह सुबह क्यों चला रही हो, और ये क्या, हाप तो खाली है फिर क्यों चला रही हो, आरे भाई लगता है पापा सुबह सुबह किसे से चलाने की ट्रेनिंग लेकर आये है क्या कहा तुने तेरी इतनी हमद अरे तपने बाब से मूल लडाएगा हाँ ये ले सारा मूल खराब कर दिया गडे ने और मेरा मूल अच्छा हो गया क्या बोला तुने नलायक अरे कुछ नहीं पापा बस एक रिलका था वो भी खतम हो गया अरे मुन्नी सुनो अरे जल्दी सुनो ये गाड़ी मैं चिंटू के इसकुल जाने के लिए लेकर आया हूँ अरे वा पापा मेरे लिए बाइक अब पापा मैं सुबह क्या रात में भी इसकुल जाओंगा अरे चुपकर नलायक चुपकर एकदम चुप मैं कोई ऐसा वेसा बाप थोड़ी हूँ मैं दबंबाप हूँ दबंबाप मैं तुम्हारे लिए गाड़ी नहीं बाइक भी नहीं मैं तुम्हारे लिए जेसीपी लाया हूँ जेसीपी अब रोज जेसीपी पर चड़कर इसकुल जाना समझे जेसीपी कि जे सीपी हां जे सीपी वाइव आरे भाई में तो चल चल इसकुल जाते हैं भाई जे सीपी में तो बहुत मचा आए गा जा इसकुल जा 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 अरे हम भी स्कुल आ रहे हैं आज और में निकला जैसीपी लेके और रस्ते पर और सबक पर इस हाथ आया और घर भी तोल दिया मैं तो सब कुछ तोल के आ गया औरे चिंटू हवा में उन्ने में मज़ा तो आ रहा है ना अरे भाई चिंटू ये तो बोलने वाली जैसीपी है अरे भाई लेकिन हवा में उन्ने में बहुत मज़ा आ रहा है अरे चिंटू भाई साथ तुम गरम होने के चिंटा मत करो हमारा मिन्टू सुसु करके तुमारी मोटर को थंडा कर देंगा थंडा अरे जैसीपी भाई अभी तो हमें बहुत उन्ना है कवे की तरह उन्ना है भाई अरे भाई बहुत मज़ा आ रहा है अरे जैसीपी भाई तेच चला तेच और भाई उन्ने में तो बहुत मज़ा आ रहा है अरे क्या जमाना आगया है बाप स Iran जा रहा है और बेटा हवा में सेर कर रहा है मैं चिन्टू का बाप हूँ मेरा बेटा स क्यों हना तो है न अरे भाई साब वो कलास में नहीं होगा तो क्या मेरे ओफिस में होगा अरे जेसीपी भया, क्लास के ओपर जल्दी से एमर्जेंसी लाइंडिंग करो अरे चिंटू भया, चलो चलो जल्दी से क्लास में चलते है अरे अब कौन सा क्लास चलना है मिंटू? अरे चिंटू भया, आज एक मुहावरे का अर्थ समझ में आया ना बजएगा बास ना बजएगी बासूरी तुम दोनों अरे घर में ग्लास तोड़ता है इसकुल में क्लास तोड़ता है आज मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ूगा ये ले ये ले ये ले अरे मम्मी मुझे पिज़ा खाना है अरे केसी बात कर रहे हो बेटा तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हें चुडेल के बेटे हो चुडेल के बेटे और चुडेल का बेटा इंसानों की तरह पीजा नहीं बलकि इंसानों को ही खाता है अरे ममी लेकिन इंसान कहा मिलेगे बेटा तुम चिंटा मत करो चलो हम इंसानों की खोच में निकलते है अर चिंटु बैया हमारे पास इतनी महंगी वाली कार क्यों नहीं है अरे मिन्टु वो लोग बड़े आदमी है बड़े आदमी इसलिए उनके पास महंगी कार है और बड़े आदमी वही बनता है जिसको भगवान सीड़ी भेज कर उपर उठाते है अरे मिन्टु देख भगवान ने कितने जल्दी मेरे लिए सीड़ी भेज दी सीड़ी वो देख अरा चिंटु बैया भगवान ने तो मेरे लिए भी सीड़ी भेज दी इस बार तुम दोनों मुझसे नहीं बचने वाले चलो इस बार हम दोनों मा बेटे तुमारा सिकार करेगे अब मैं तुम दोनों को खाऊंगी अरे भाई मिंटू ये दोनों तो हम दोनों को खा जाएगे जल्दी से कोई चाल चलनी पड़ेंगी भाई अरे हा मिंटू बैया आप सही कह रहे हो अरे खेलने चलोगे अरे मम्मी इनको हम बाद में खाएगे सबसे पहले हम इनके साथ खेलेगे ठीक है ठीक है बेटा मगर ध्यान रहे कि ये कहीं भाग ना जाए चलो अब खेलते है अरे लेकिन मुझे तो कोई खेल आता ही नहीं अरे कोई बात नहीं हम तुम्हें सिखा देगे अरे बच्चा सबसे पहले हम लुका चुपी खेलेगे सबसे पहले तुम चुप जाओ हम दोनों तुमको ढुणेगे अरे कहा गया कहा गया कहा गया अरे कहा है कहीं दिखाई नहीं दे रहा अरे पकल लिया पकल लिया पकल लिया अरे घोचु हमने तुम्हें देख लिया है अब बाहर आ जाओ बाहर अरे अब हमारी बारी है एक दो तीन अरे मैं आ रहा हूँ अरे मिन्टू जब तक वो एक दो तीन कर रहा है तब तक हमें भी यहाँ से एक दो तीन हो जाना चाहिए अरे कहा गए कहा गए अरे ये तो कही दिखाई भी नहीं दे रहे अरे ये खेल तो मुझे जादा ही कठिन लगता है अरे मिन्टू वो चुडेल का बच्चा हमें अभी भी वही खोज रहा होंगा अरे हाँ बाई और हम तो अपने घर भी आ गए मैं पूरे एक हपते से भूकी हूँ तब भी दिल खोल कर हस रही हूँ क्योंकि मैं चुडेल हूँ चुडेल लेकिन अब मैं भूकी नहीं रहूँगी मैंने एक आइडिया निकाला है अब मैं एक धोसे की दुकान खोलूँगी और वहाँ धोक कैसे बच्चों को पकड़ कर लाऊंगी अब देखती हूँ चिन्टू मिन्टू मेर से कैसे बच्च के निकलते है अरे चिन्टू बईया आँ धोसे खाने का बहुत मन कर रहा है अरे भाई फिर सोचना क्या है चलो चलते है उधर कोई धोसे की दुकान तो मिल है जाएंगी अरे मिन्टू चल वो देख वहाँ चलते है अरे आंटी हमें धोसे खाना है धोसे हाँ हाँ खाओ खाओ जम कर खाओ अरे आंटी लेकिन हमार पास कोई पेसे नहीं है अरे तुम दोनों से पेसे पांगे भी किसमें हाँ ये लोग खाओ मज़े से खाओ ये दुकान मेने केवल तुम दोनों के लिए खोली है समझे बेटा हम दोनों के लिए हम दोनों के लिए मैं चुडेल हूँ चुडेल अरे बिंटू हमारे साथ तो बहुत बड़ा धोका हुआ है ये तो चुडेल है भाई चुडेल अब तुम दोनों मेरे कबजे में हो मेरे कबजे में अब मैं तुम दोनों को कच्चा खाऊंगी अरे चुड़ लाएंटी आप तो वही दोसे वाली आणटी हो न? हाँ हाँ मिन्टू, तुमने सही पहचा ना मैंने तुम दोनों के दोसे में नीन की तवाई मिला दी ये रहा तुमारा दोसा अरे मिन्टू, लगता है उस दोसे में अभी भी नीन का असर होगा अरे हाँ भाई लगता है असर तो जरूर होगा तुम दोनों की क्या खुसर पुसर चल रही है यहाँ तुम दोनों की कोई चाल नहीं चलने वाली अब मैं तुम दोनों को खाऊंगे तैयार हो जाओ अरे चुड़ेल आंटी हम दोनों को खाईए जरूर खाईए मगर चुड़ेल आंटी मिन्टू ने दो दिन से पोटी नहीं की है और मैं दो दिन से बिल्कुल भी नहीं नहाया हाँ हाँ कोई बात नहीं जाओ मिन्टू पोटी करकर आओ और तुम चिन्टू अच्छे से साबून से रगर रगर कर नहा कर आना मैं केवल फ्रेश माल खाती हूँ तब तक मैं सोने जा रही हूँ नहीं तो कुते की नीन खुल जाएंगी भाई जल्दी भाग अरे कुट्टी तुने मेरे शिकार को भगा दिया ये ले अरे चल कुट्टा चल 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 अरे मुन्नी अरे चिंटु मिंटु अरे कहा हो तुम सब लोग अरे देखो तुमा ले कुछ लेकर आया हूँ अरे इतनी सुबह सुबह क्यों चिला रही हो और ये क्या हाप तो खाली है फिर क्यों चिला रही हो अरे भाई लगता है पापा सुबह सुबह किसे से चिलाने की ट्रेनिंग लेकर आये है क्या कहा तुने तेरी इतनी हिमत अरे तपने बाप से मूल लडाएगा हाँ ये ले सारा मूल खराब कर दिया गदे ने और मेरा मूल अच्छा हो गया क्या बोला तुने नालायक अरे कुछ नहीं पापा बस एक रिलका था वो भी खतम हो गया अरे मुन्नी सुनो अरे जल्दी सुनो ये गाड़ी मैं चिंटू के इसकुल जाने के लिए लेकर आया हूँ अरे वा पापा मेरे लिए बाइक अब पापा मैं सुबह क्या रात में भी इसकुल जाओंगा अए चुपकर नालायक चुपकर एकदम चुप मैं कोई ऐसा वेसा बाप थोड़ी हूँ मैं दबंबाप हूँ दबंबाप मैं तुम्हारे लिए गाड़ी नहीं बाइक भी नहीं मैं तुम्हारे लिए जेसीपी लाया हूँ जेसीपी अब रोज जेसीपी पर चड़कर इसकुल जाना समझे जेसीपी जेसीपी हाँ हाँ जेसीपी वाँ अरे भाई में दो चल चल इस्कूल जाते हैं भाई जेसीपी में तो बहुत मचा आएगा जा इस्कूल जा जा अरे हम भी इस्कूल आ रहे हैं आज अरे चिंटू हवा में उन्ने में मज़ा तो आ रहा है ना आरे भाई चिंटू ये तो बोलने वाली जैसी भी है हाँ हा मिंटू ये तो बोलने वाली जैसी भी है बोलने वाली अरे भाई लेकिन हवा में उन्ने में बहुत मज़ा आ रहा है अरे हाँ भाई सच मुझ बहुत मज़ा आ रहा है अरे चिंटू भाईया आग दिन बर हम हवा में ही उड़ते रहेगे आज इसको जाना कैंसल हाँ हाँ मिंटू आग दिन बर उड़ते ही रहेगे अरे चिंटू मिंटू लेकिन मैं ज़्यादा देर हवा में नहीं उड़ सकता तो कि मैं चल्दी ही गरम हो जाता हूँ अरे जेसीपी भाई साथ तुम गरम होने के चिंटा मत करो हमारा मिंटू सुसु करके तुमारी मोटर को थंडा कर देंगा थंडा अरे जेसीपी भाईया अभी तो हमें बहुत उड़ना है कवे की तरह उड़ना है भाई अरे भाई बहुत मज़ा आ रहा है अरे जेसीबी भया देच चलाओ देच और भाई उन्ने में तो बहुत मज़ा आ रहा है अरे क्या जमाना आ गया है बाप इसकूल जा रहा है और बेटा हवा में सेर कर रहा है मैं चिंटू का बाप हूँ मेरा बेटा इसकूल में तो है न अरे भाई साब वो क्लास में नहीं होगा तो क्या मेरे ऑफिस में होगा अरे जेसीबी भया क्लास के उपर जल्दी से एमरजेंसी लाइंडिंग करो अरे चिंटू भया चलो चलो जल्दी से क्लास में चलते है अरे अब कौन सा क्लास चलना है मिंटू अरे चिंटू भया, आज एक मुहावर का अर्थ समझ में आया, ना बजेगा बास, ना बजेगी बासूरी तुम दोनों? अरे घर में गलास तोड़ता है, इसकुन में कलास तोड़ता है आज मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ूगा, ये ले, ये ले, ये ले अरे ममी, मुझे पीज़ा खाना है अरे कैसी बात कर रहे हो बेटा, तुमें नहीं मालूम कि तुमें चुडेल के बेटे हो चुडेल के बेटे और चुडेल का बेटा इंसानों की तरह पीज़ा नहीं, बलकि इंसानों को ही खाता है अरे ममी लेकिन इनसान कहा मिलेगे बेटा तुम चिंता मत करो चलो हम इनसानों की खोच में निकलते हैं अरे चिंटू बईया हमारे पास इतनी महंगी वाली कार क्यों नहीं है अरे मिंटू वो लोग बड़े आदमी है बड़े आदमी, इसलिए उनके पास महंगीकार है और बड़ा आदमी वही बनता है जिसको भगवान सीड़ी भेज कर उपर उठाते है अरे बिंटू देख भगवान ने कितने जल्दी मेरे लिए सीड़ी भेज दी सीड़ी वो देख अरा चिंटू भईया भगवान ने तो मेरे लिए भी सीड़ी भेज दी इस बार तुम दोनों मुझसे नहीं बचने वाले चलो इस बार हम दोनों मा बेटे तुम्हारा सिकार करेगे अब मैं तुम दोनों को खाऊंगी अरे भाई मिन्टू ये दोनों तो हम दोनों को खा जाएगे जल्दी से कोई चाहल चलनी पड़ेंगी भाई अरे हाँ मिन्टू भाईया आप सही कह रहे हो अरे खेलने चलोगे अरे मम्मी इनको हम बाद में खाएगे सबसे पहले हम इनके साथ खेलेगे ठीक है ठीक है बेटा मगर ध्यान रहे कि ये कही भाग ना जाए चलो अब खेलते है अरे लेकिन मुझे तो कोई खेल आता ही नहीं अरे कोई बात नहीं हम तुम्हें सिखा देगे अरे बच्चा सबसे पहले हम लुका छुपी खेलेगे सबसे पहले तुम छुप जाओ हम दोनों तुमको ढूंडेगे अरे कहा गया कहा गया कहा गया अरे कहा है कही दिखाई नहीं दे रहा अरे पकल लिया पकल लिया पकल लिया अरे घोचू हमने तुम्हें देख लिया है अब बाहर आजाओ बाहर अरे अब हमारी बारी है एक दो तीन अरे मैं आ रहा हूँ अरे मिन्टू जब तक वो एक-दो-टीन कर रहा है तब तक हमें भी यहासे एक-दो-तीन हो जाना चाहिए अरे कहा गए कहा गए अरे ये तो कहीं दिखाई भी नहीं दे रहा है अरे ये खेल तो मुझे जादा ही कथिन लगता है अरे मिन्टू वो चुडेल का बच्चा हमें अभी भी वही खोज रहा होंगा अरे हाँ बाई और हम तो अपने घर भी आ गए मैं पूरे एक हपते से भूकी हूँ तब भी दिल खोल कर हस रही हूँ क्योंकि मैं चुडेल हूँ चुडेल लेकिन अब मैं भूकी नहीं रहूँगी मैंने एक आइडिया निकाला है अब मैं एक धोसे की दुकान खोलूँगी और वहाँ धोक कैसे बच्चों को पकड़ कर लाऊंगी अब देखती हूँ चिन्टू मिन्टू मेर से कैसे बच्च के निकलते है अरे चिन्टू बाया आँ धोसे खाने का बहुत मन कर रहा है अरे भाई फिर सोचना क्या है चलो चलते है उधर कोई धोसे की दुकान तो मिल है जाएंगी अरे बिन्टू चल वो देख वहाँ चलते है अरे आंटी हमें धोसे खाना है धोसे हाँ हाँ खाओ खाओ जम कर खाओ अरे आंटी लेकिन हमार पास कोई पेसे नहीं है अरे तुम दोनों से पेसे पांगे भी किसमें हाँ ये लोग खाओ मज़े से खाओ ये दुकान मैंने केवल तुम दोनों के लिए खोली है समझे बेटा हम दोनों के लिए हम दोनों के लिए मैं चुडेल हूँ चुडेल अरे बिंटू हमारे साथ तो बहुत बड़ा धोका हुआ है ये तो चुडेल है भाई चुडेल अब तुम दोनों मेरे कबजे में हो मेरे कबजे में अब मैं तुम दोनों को कच्चा खाऊंगी अरे चुड़ेल आंटी, आप तो वही दोसे वाली आंटी हो ना हाँ हाँ मिन्टू, तुमने सही पहचाना मैंने तुम दोनों के धोसे में नीन की तवाई मिला दी थी ये रहा तुमारा धोसा अरे मिन्टू, लगता है उस धोसे में अभी भी नीन का असर होगा अरे हाँ भाई, लगता है असर तो जरूर होगा तुम दोनों की क्या खुसर पुसर चल रही है यहाँ तुम दोनों की कोई चाल नहीं चलने वाली अब मैं तुम दोनों को खाऊंगे, तयार हो जाओ अरे चुड़ेल आंटी, हम दोनों को खाईए जरूर खाईए मगर चुड़ेल आंटी, मिंटु ने दो दिन से पोटी नहीं की है और मैं दो दिन से बिल्कुल भी नहीं नहाया हाँ हाँ कोई बात नही जाओ मिंटू, पोटी करकर आओ और तुम चिंटू, अच्छे से साबून से रगर रगर कर नहा करा ना मैं केवल फ्रेश माल खाती हूँ तब तक मैं सोने जा रही हूँ अरे कुट्टा तुम इन दोनों के साथ जाओ आ आ आ आ आ ये ले कुट्टा, खाले खाले एरे कुट्टा खाले खाले अरे चल चल मिन्टू, जल्दी से याहां से भाग चलते ही नहीं तो कुटे कि निन